सिल्क्रमी, मैं आपका स्वागत है. अब लोगीन विकल्प पर क्लिक करें. अब यूजर नाम और पासवर्ड दे. लोगी पेज खोलने के बाद, लोगी पेज के उपर रेफर अन विकल्प पर क्लिक करें. अब आप अलग अलग रेफरल विकल्प के साथ रेफरल पेज देखेंगे, जैसे इमेल आईडी या फेस्बुक या वाट्साप के माध्यम से उन्हें आमंत्रित करें. सबसे पहले इमेल विकल्प देखें. उस पर एक मित्रों की इमेल आईडी टाइड करें और इन्वाइट पर क्लिक करें. अब मित्रों का इमेल खोले और रेजिस्टर के लिए नीमंत्रण या रेफरल लिंक पर क्लिक करें. रेफरल सदस्य को उस लिंक के माध्यम से रेजिस्टर करना होगा, जिसे आपने उन्हें भेजा था और अब रेफरल पेज में फेस्बुक आईकन पर क्लिक करें. इससे पहले कि आप फ्ब आईकन पर क्लिक करें, पहले आपको अपने फ्ब पेज पर लोगीन करना होगा. अब फेस्बुक पर अपने विकल का चैयन करें. आप दोस्तों के टाइम लाइन या ग्रूप या इवेंट या प्राइवेट मेसेज जैसे रेफरल लिंक को चैट में कैसे साजा करना चाहेंगे. मैंने प्राइवेट मेसेज चुना है और एक मित्रों का नाम टाइप किया है. अब उसे पोस्ट के बारे में एक संदेश दे. अब आप उनके परसनल चैट बॉक्स पर पोस्ट या रेफरल लिंक देख सकते है. मुझे अपना रेफरल बोनस मिलेगा अगर वह उस लिंक के माध्यम से रेजिस्टर है. अब वाट्चाब रेफरल देखते है. नीचे जो लिंक आप देख रहे हैं, उसे कोपी करें और पेस्ट करें और उस लिंक को अपने दोस्तों को भेजें. यदि आपने लिए ठीक से रेफरल बोनस प्राफ्ट करना चाहते हैं, तो जिन लोगों को आपने आमंतरित किया है, उन्हें आपके द्वारा भेजे गए लिंक या फेस्बुक या वाट्चाब द्वारा भेजे गए लिंक के माध्यम से रेजिस्टर होना चाहिए. यदि वे आपके द्वारा भेजे गए लिंक के माध्यम से रेजिस्टर हो जाते हैं, तो आप उन्हें अपने अकाउंट में फ्रेंज आप्षिन देख सकते हैं. विडियो देखने के लिए धन्यवार.